Hello friends, welcome to my YouTube channel I E S GATEWiz. इस वीडियो में झारखंड स्टाफ सर्विस कमीशन के जूनियर इंजीनियर सिविल के एग्जाम में जो डाउटफुल क्वेश्चन स्टूडेंट्स को आ रहे हैं with respect to model answer keys, वो हम लोग कुछ शिफ्ट्स का यहाँ पर डिस्कशन करेंगे। सारी भी शिफ्ट्स मैं नहीं कवर कर पाया ड्यू टू टाइम शॉर्टेज। जिन भी स्टूडेंट्स को कॉन्फिडेंस है कि ये क्वेश्चन गलत है और उसका रेफरेंस वो नहीं ढूंढ पा रहे, वो स्पेसिफिकली मुझे व्हाट्सएप कर दें तो मैं उनका रेफरेंस प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा। मीनवाइल जो ये चार पांच शिफ्ट्स हैं जिनको मैंने इस वीडियो में कवर किया है, इसका जो मैं पीडीएफ है वो टेलीग्राम ग्रुप पर डाल दूंगा। सो let's start. ये पार्ट फोर है, तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम लोग सेवनटीन्थ अक्टूबर की शिफ्ट से। इसमें पहला क्वेश्चन ये था कि हमारा इनमें से ग्रीन हाउस गैस कौन सा नहीं है। तो ये जो तीनों गैस हैं, water vapour, carbon dioxide, methane, ये तीनों ही हमारी ग्रीन हाउस गैसेस हैं, डायरेक्ट गैसेस हैं। ग्रीन हाउस गैसेस में हमारा देखिए carbon dioxide, ozone, nitrous oxide and methane. ये हमारा सौरभ सोनवानी की बुक है, इसमें दिया हुआ है। वाटर वेपर्स हमारा जो United States Environmental Protection Agency की वेबसाइट है उसमें water vapour is the another green house gas and plays a key role in climate feedbacks because of its heat trapping ability. ठीक है, जो सल्फर डाइऑक्साइड है आप देखिए, ये this is an indirect green house gas. ठीक है, और कहीं कहीं ये आर्टिकल में भी मेंशन्ड है कि जो हमारा ग्रीन हाउस जो सल्फर डाइऑक्साइड है it is not considered a direct green house gas. ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है वो इसका सल्फर डाइऑक्साइड है, इसमें आपको ऑब्जेक्शन नहीं रेज करना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, identify the theory used in estimating the lateral pressure exerted by soil on a retaining structure developed by Terzaghi and Peck. तो ये हमारी एडेरी जोसेफ की दो हज़ार चौदह की बुक है जिसमें एम्पेरिकल रूल्स जो हैं design of highly intermediate structure like flexible and bulkhead and braced excavation Terzaghi and Peck's. तो एम्पेरिकल रूल्स जो है ये हमारे बेस्ड हैं हमारे टर्जागी एंड पेक के एम्पेरिकल रूल्स से। ठीक है, तो ये करेक्ट आंसर है, इसमें भी कोई ऑब्जेक्शन आपको नहीं रेज करना है। Which property is important in delaying the onset of local buckling in compression members? जो लोकल बकलिंग है that is this is a function of width by thickness ratio and this is internally a function of F Y. ये भी हम लोग रेफरेंस देख लेते हैं। Ductility is also important because जो क्लास ऑफ क्रॉस सेक्शन है वो हमारा डक्टिलिटी पर डिपेंड कर रहा है। ठीक है, जो हमारे मेंबर्स हैं उनके उनके क्रॉस सेक्शनल एलिमेंट्स का जो डायमेंशन है उस पर डिपेंड कर रहा है, बट साथ साथ हमारा यील्ड स्ट्रेस पर भी डिपेंड कर रहा है। तो हमारा सी ए एंड सी दोनों मल्टीपल ऑप्शंस करेक्ट हो सकते हैं। रेफरेंस के लिए आप मैंने I S eight hundred two thousand seven का बुक का रेफरेंस दिया है, जिसमें limiting width to thickness ratio जो है डिफरेंट कंप्रेशन एलिमेंट्स, कंप्रेशन की बात कर रहा है, लोकल बकलिंग की बात कर रहा है, तो बी बाई टी जो है वो लोकल बकलिंग कंट्रोल के लिए है। इसमें क्लास ऑफ सेक्शन जो है ये रेशियो जो है ये हमारा बी बाई टी एफ है, ये रेशियो डिपेंड कर रहा है डिफरेंट क्लास ऑफ सेक्शंस के लिए ई पे। और ये ई क्या है, eta, this is basically two fifty by F Y root square root. तो एफ वाई जो है this is yield stress. तो यहां पर आप ऑब्जेक्शन रेज कर दीजिए, मल्टीपल ऑप्शंस करेक्ट होने की वजह से आप इसमें ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि हमारा जो बिटुमिन है इसमें पेनिट्रेशन टेस्ट जो परफॉर्म करते हैं, this is basically a consistency test. S K Sharma की बुक में क्लियरली लिखा है कि penetration is the consistency test used to designate grades of bitumen cements. तो कंसिस्टेंसी हमारा करेक्ट आंसर है, इसमें भी आपको ऑब्जेक्शन नहीं रेज करना है। Potential energy difference per unit weight of fluid for flow between the points is known as hydraulic gradient. इसमें भी आपको ऑब्जेक्शन नहीं रेज करना है। ये क्वेश्चन जहां से फ्रेम किया मैंने वो रेफरेंस दिया है, फिजिक्स फोरम्स का जो ऑफिशियल website है, इसमें क्लियरली लिखा है कि जो हाइड्रोलिक ग्रेडियंट है it is the potential energy of water per unit weight over a certain distance in the fluid system. तो इसमें भी आपको ऑब्जेक्शन नहीं रेज करना है। ये बुक का रेफरेंस भी दिया हुआ है मैंने। One of the primary advantage of dumpy level, ये ऑलरेडी मैं पुराने वीडियोस में आपके साथ डिस्कस कर चुका हूं। It is simple to use and it is a robust system. ठीक है, बाकी तीनों हमारे इररिलेवेंट है डंपी लेवल के लिए, तो हमारा ए स्टेटमेंट करेक्ट है, इसमें भी आपको ऑब्जेक्शन नहीं रेज करना। Figure out the ingredient which in which in excess of in excess cause cement to become unsound. Soundness of cement किसकी वजह से हमारा सीमेंट जो है वो अनसाउंड हो जाता है अगर वो एक्सेस में प्रेजेंट है। तो इसमें हमारा सल्फर और मैग्नीशिया दोनों ऑप्शन करेक्ट है, multiple options are correct, B and D. Reference की बुक पे गुरचरण सिंह और बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन की मटेरियल पेज आठ सौ उन्यासी पे आप देखेंगे तो लिखा हुआ है excess sulphur, excess amount make cement unsound. पूरा अगर बुक का स्क्रीनशॉट देखते हैं तो गुरुचरण सिंह की बुक है, इसमें सल्फर की में भी ये कहता है कि excess amount make cement unsound. Magnesia में भी अगर हमारा एक्सेस अमाउंट है तो it makes the cement unsound. ठीक है, तो हमारा मैग्नीशिया और सल्फर दोनों ही करेक्ट आंसर हैं, इसमें आप ऑब्जेक्शन रेज कर दीजिए। उसके बाद दूसरी भी बुक है इसमें बिल्डिंग मटेरियल की एस के दुग्गल में, इसमें भी आप देख सकते हो कि हमारे जो सल्फेट्स हैं इसमें बेसिकली सल्फर है, it also makes cements unsound. ठीक है, और साथ ही साथ जो मैग्नीशिया है ये भी हमारा अनसाउंडनेस के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो दोनों बुक का रेफरेंस देके आप इसमें ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is used to determine the mean strength of concrete. कौन सा पैरामीटर हमारा मीन स्ट्रेंथ निकालने के काम आता है। यहाँ पे ये नहीं पूछ रहा है कि मीन स्ट्रेंथ को हम डेजिग्नेट कैसे करते हैं। मीन स्ट्रेंथ हमारी जो है इसको हम एफ सी एम से डिनोट करते हैं, this is the denotation, and निकालने के लिए आपको एफ सी के चाहिए। रेफरेंस के लिए उन्नी कृष्णन पिल्लई की बुक है हमारा, ठीक है, आर सी सी की, जिसमें हमारा पेज बयालीस पे लिखा हुआ है कि जो मीन टारगेट स्ट्रेंथ है जिसको हम एफ सी एम बोल रहे हैं, इसके लिए determine the mean target strength from the desired characteristic strength. हम mean target strength characteristic strength से निकाल रहे हैं with certain degree of quality control which depends upon standard deviation. तो F F C M निकालने के लिए आपको एफ सी एम चाहिए, एफ सी के चाहिए। तो हमारा यहाँ पे जो ऑप्शन है वो हमारा ए हो जाएगा। A will be the most appropriate answer, इसमें आप ऑब्जेक्शन रेज कर दीजिए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि हमारी जो स्केल वाला जो पैरामीटर है, इंजीनियर स्केल जो दी है वन is to hundred दी हुई है, यानी इसको हम one centimetre is equal to one metre भी लिख सकते हैं। और हमारा थ्री हंड्रेड मीटर रोड जो है वो इसका मतलब इसको रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन के फॉर्म में लिखा हुआ है। रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन की आप ये डेफिनेशन देख लीजिए, इसको सॉल्व करके प्रॉपरली दिखा दीजिए। ये एस के दुग्गल का रेफरेंस है बुक का। इसमें one centimetre is equal to one metre हो जाएगा इंजीनियर स्केल। तो थ्री हंड्रेड मीटर रोड जो है वो थ्री हंड्रेड सेंटीमीटर को रिप्रेजेंट करेगी and three hundred centimetre is equal to three metre. ठीक है, तो थ्री मीटर जो है वो हमारा मैप में अब आप देखोगे तो थ्री मीटर को रिप्रेजेंट करेगी। तो इसमें भी आपको ऑब्जेक्शन रेज कर देना है। You can give the reference of any book जहां पर रिप्रेजेंटेटिव बुक की डेफिनेशन दी हो। एक यहाँ पे न्यूमेरिकल भी सॉल्व है इस स्केल को यूज करके, तो मैंने यहाँ पर रेफरेंस दे दिया है एस के दुग्गल का। ये किसी भी बुक का आप दे दीजिए जहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन की डेफिनेशन दी हुई हो। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टोटल स्टेशन में जो एंगल मेजर हुआ थ्री सिक्सटी डिग्री, इस थ्री सिक्सटी डिग्री को हम कितने रिवोल्यूशंस में एक्सप्रेस कर सकते हैं। यहाँ पे एक लिंक दिया हुआ है जिसमें रिवोल्यूशंस को डिग्रीज को रिवोल्यूशंस में कन्वर्ट किया गया है। तो you can see कि थ्री सिक्सटी डिग्रीज जो है वो वन रिवोल्यूशंस के बराबर है। ठीक है, तो यहाँ पर ये कैलकुलेशन का एक आर्टिकल है जो सेक्सटॉन का, इसमें revolution is equal to degrees divided by three sixty degree. तो इसमें भी आप ऑब्जेक्शन रेज कर लिए, इन्होंने आंसर गलत दिया हुआ है, it is one revolution. ठीक है, तो ये गलत हो गया। उसके बाद which of the following limes are produced, which of the limes are produced from Carboniferous ferrous limestones and magnesium limestones. Reference के लिए बेबीलोन एजुकेशन का एक लेक्चर है, इसमें लिखा हुआ है क्लियरली कि these are produced from Carboniferous limestone and magnesium limestone. इसको हम अगर डाउनलोड करके इसका इस आर्टिकल पूरा डिटेल में पढ़ते हैं तो you can see कि हाइड्रोलिक लाइम ही हमारा कार्बोनिफेरस लाइमस्टोन्स और मैग्नीशियम लाइमस्टोन से बना है। तो हमारा इन्होंने जो आंसर दिया है वो सही दिया है, इसमें भी आपको ऑब्जेक्शन नहीं रेज करना है। उसके बाद primary component of quick lime, यहाँ पे स्टूडेंट्स को ये तेरह अक्टूबर की अब शिफ्ट स्टार्ट हो गई है। तेरह अक्टूबर की शिफ्ट में जो कुछ क्वेश्चंस मुझे समझ आए वो है primary component of quick lime. Quick lime basically हमारा क्या होता है, सी ए ओ, तो हमारा सी ए ओ ही आंसर होगा। कैल्शियम कार्बोनेट से ये बनता है, बट यहाँ पे कंपोनेंट पूछ रहा है, ये नहीं बन रहा कि किससे बन रहा है। ठीक है, तो इसमें कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। क्विक लाइम इसका सी ओ आंसर ही होगा। एंड यहाँ पर आप इस पैरा को पढ़ेंगे तो क्लियरली लिखा हुआ है कि ये प्योर लाइमस्टोन के कैल्सिनेशन से बनता है, but it is actually C A O and has a great affinity for moisture. अगर इसमें पानी डाल देंगे तो ये बन जाएगा हाइड्रेटेड लाइम। तो इसमें भी आपको ऑब्जेक्शन नहीं रेस करने की जरूरत है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Euler's formula is used for calculating the critical buckling load for long columns. यहाँ पे इन्होंने गलत आंसर दिया है। स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल्स की हमारी रामामूर्थम की बुक है, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि Euler's theory of long columns है। ठीक है, इसके अजम्पशंस पे भी आप देखोगे तो हम यूलर्स थ्योरी की एप्लीकेबिलिटी तब देखते हैं जब हमारा तो लेंथ ऑफ कॉलम है is very large है। दूसरी बुक रेफरेंस देख सकते हैं, परवीज गजामी की मैकेनिक्स ऑफ मटेरियल की बुक है, जिसमें ये लिखा हुआ है कि Leonard Euler's derived a formula for cylinder columns that shows the critical load would cause buckling in this type of column। तो सिलेंडर कॉलम के लिए यूज कर रहे हैं, एक न्यूमेरिकल भी दिया हुआ है जहां पे इसकी एप्लीकेबिलिटी के लिए हमारा स्लेंडरनेस रेशियो निकाला गया है। And the compression member is a slender column, the Euler theory can be applied. ठीक है, तो इस पे भी आपको ऑब्जेक्शन रेज कर देना है। Which type of joint allows both horizontal and vertical movement in a concrete pavement. Actually ये जो ज्वाइंट है ये हमारे इंडियन कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखें तो हमारा आइसोलेशन ज्वाइंट इंडियन कॉन्टेक्स्ट में नहीं प्रोवाइड किया जाता। इंडियन कॉन्टेक्स्ट में हमारी यही तीन ज्वाइंट्स हैं। लेकिन अगर आप इस क्वेश्चन को देखें कि क्वेश्चन फ्रेम कहाँ से किया गया है, तो आपको हाईवे इंजीनियरिंग की टी एफ फॉ की बुक है, डिजाइन ऑफ रिजिड पेमेंट्स की, जिसमें isolation joints are full depth joints provided to allow relative and horizontal one vertical movement between a pavement. तो आइसोलेशन ज्वाइंट भी हो सकता है, ठीक है। तो आप मेरे हिसाब से इसमें ऑब्जेक्शन आप रेज कर दीजिए। इंडियन कॉन्टेक्स्ट में अगर एक्सपेंशन ज्वाइंट की आप डेफिनेशन देखेंगे I S code के हिसाब से, तो ये फंक्शनैलिटी आपको एक्सपेंशन ज्वाइंट की नहीं मिलेगी, ठीक है। ये बोलता है सिर्फ to allow expansion of concrete slab due to rise in average temperature in summer months, ठीक है। तो that will be horizontal directions specifically. तो मेरे हिसाब से इसमें ऑब्जेक्शन रेज कर देने चाहिए using this F W A book. What does the soil with high bulk density usually indicates? इस पे भी बहुत सारे स्टूडेंट्स को डाउट है, डाउट बिल्कुल सही है। इसमें लो पोरेसिटी भी होगा और लो कॉम्पैक्शन भी होगा। रेफरेंस के लिए आप book P K Ramachandran Nair book page three seventy one में देखेंगे तो high bulk density of soil is an indicator of low soil porosity and soil compaction. इसका बड़ा स्क्रीनशॉट अगर हम लोग देखते हैं तो you can see कि यहाँ पे हम लोग को ये मिल जाएगा देखने के लिए, ठीक है। पी के रामचंद्र की बुक fifteen point four three seventy one page पे यहाँ पे लास्ट लाइन लिखी, the high bulk density of soil is an indicator of low soil porosity and soil compaction. इसमें आप ऑब्जेक्शन रेज कर दीजिएगा, ठीक है। ये यहाँ पे दूसरी भी बुक का रेफरेंस दिया हुआ है, bulk density university of Missouri, जिसमें क्लियरली लिखा हुआ है high bulk density is an indicator of low soil porosity and soil compaction. तो इसमें आपको ऑब्जेक्शन रेज करना है। The type of soil which is generally difficult to compact is clay. Clay हमारा मोर रिलेवेंट ऑप्शन होगा as compare to gravel. Reference के लिए ओक्लाहोमा स्टेट यूनिवर्सिटी की बुक है, clay soils are difficult to compact. इसमें आप ऑब्जेक्शन मत रेज करिए, I don't think कि they will agree. What does term lateral torsion buckling typically refers to? तो लेटरल स्टेबिलिटी ऑफ बीम्स में आप यहाँ पर पढ़ेंगे तो you can see कि ये वाला जो बिहेवियर है लेटरल टॉर्जन बकलिंग का, ये हम लोग आई बीम्स में ज्यादा प्रीडोमिनेंट है, lateral torsion buckling of I section beams, ठीक है।
तो मेरे हिसाब से मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर डी होगा। कुछ लोगों को कॉलम्स के साथ इसमें कंफ्यूजन है, I don't think कि इसमें आपको ऑब्जेक्शन रेज करने की जरूरत है। मैकालेज मेथड में the term x minus a in the integrand signifies, क्या सिग्निफाई करता है? ये मैकाले बुक मेथड की बुक का रेफरेंस दिया हुआ है। यहाँ पे x minus ए जो है, यहाँ पे अगर a देखेंगे, this is the a, a is the position of the load from the left hand support, और कोई हमारा सेक्शन है, ठीक है, तो ये हमारा x minus a will represent the location of the section, location of the section under consideration from the left hand, ठीक है। तो मेरे हिसाब से बी जो इन्होंने आंसर दिया है ये ठीक दिया, इसमें आपको ऑब्जेक्शन रेज करने की जरूरत नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which factor is considered when determining the appropriate mix proportion for concrete mix design. इसमें मोर अप्रोप्रिएट आंसर है जो है वो प्रोजेक्ट लोकेशन है। प्रोजेक्ट लोकेशन यानी साइट की जो लोकेशन है, कहाँ पे साइट हमारी सिचुएटेड है, because बहुत सारी चीजें जो हैं, जो आपका रॉ मटेरियल्स है, जो आपके एग्रीगेट्स हैं, वो आपकी इसी लोकेशन पे डिपेंड डिपेंड करेंगे। जो एक्सपोजर कंडीशन है, अगर आपकी वो सारी चीजें जो पैरामीटर्स हैं वो प्रोजेक्ट लोकेशन से गवर्न होंगे। एम्बिएंट टेम्परेचर एक तरीके से सेकेंडरी पैरामीटर हो सकता है। तो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर हमारा प्रोजेक्ट लोकेशन होगा। हम लोग रेफरेंस के लिए एस के दुग्गल की बुक का रेफरेंस देंगे। इसमें पेज नंबर तीन सौ दस पे आप देखेंगे design requirements of mix design की बात करता है, तो क्लियरली पहली लाइन जो लिखी है, before the engineer can begin to design a concrete mix the following information from the site of work. ये लिख रहा है ना, साइट ऑफ वर्क, ये इंफॉर्मेशन हमें ग्रेड क्या यूज करना है, सीमेंट क्या यूज करना है, एग्रीगेट किस टाइप के अवेलेबल है, ठीक है, वाटर किस टाइप का अवेलेबल है उस उस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट साइट पे। तो यहाँ पे ये इंफॉर्मेशन आपको कहाँ से मिल रही है, साइट ऑफ वर्क से मिल रही है, यानी प्रोजेक्ट लोकेशन से मिल रही है। तो मेरे हिसाब से D is the most appropriate answer. जो हमारा एम्बिएंट टेम्परेचर है वो सेकेंडरी पैरामीटर हो जाता है, जिसमें हम मॉइस्चर करेक्शंस और वो सारी चीजें कर सकते हैं, but relevant is option D. Which term describes the process of allocating cost to individual items or components in detailed estimate? तो जो जो रिसर्च करने से ये पता चला कि कॉस्ट एलोकेशन जो है वो नियरेस्ट ऑप्शन हो सकता है, कॉस्ट एस्टिमेशन नहीं होगा। कॉस्ट एस्टिमेशन की अगर आप डेफिनेशन देखेंगे स्टैंडर्ड बुक्स में, तो कुमार नीरज झा की जो बुक है उसमें कॉस्ट बजटिंग को क्या कहा गया है, it is a process of allocating the overall cost estimate to individual work items of the project. ठीक है, अब डेविड रिचर्ड की जो हमारी प्रोजेक्ट मैनेजमेंट की बुक है, इसमें कॉस्ट एस्टिमेशन को कहा गया the process of predicting the cost of project. यहाँ पे क्या पूछ रहा है, हर आइटम में कितनी कॉस्ट एलोकेट करना है। ठीक है, तो आप मेरे हिसाब से cost budgeting, allocating cost estimates to individual project components या कॉस्ट एलोकेशन भी आपको नियरेस्ट आंसर है। इसमें आप ऑब्जेक्शन मत रेज करिए, इसमें they will not agree in my opinion. Which property of construction material is associated with their ability to transmit light without significant absorption or scattering? इसमें से कोई भी आंसर करेक्ट नहीं है, none of option is correct. Field of optics में इस डेफिनेशन को हम ट्रांसपेरेंसी, पेलुसिडिटी या डेफिनिटी बोलते हैं। It is a physical property of allowing light to pass through material without appreciable scattering of light. ठीक है, तो ये आप लिंक दे दीजिए कॉलेज सर्च डॉट इन, ये आर्टिकल है, इस आर्टिकल को आप सर्च करके transparent objects are defined by their ability to transmit light without significant absorption and reflecting or scattering, और इस प्रॉपर्टी को हम ट्रांसपेरेंसी पेलुसिडिटी बोलते हैं। तो इसमें भी आप ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what is the main advantage of using tack coat. Tack coat के लिए हमारा I R C S P sixteen की गाइडलाइंस है, यहाँ पर आप पढ़ेंगे तो you will able to know कि it ensures a bond between the surface being paved and the overlying course यानी एग्जिस्टिंग सरफेस। तो हमारा मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर ए ही होगा। ठीक है, इसमें डाउट नहीं होना चाहिए किसी स्टूडेंट को। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which grade of O P C is commonly used for general civil construction like building and pavements. पिछले वीडियोस में मैंने डिस्कस किया था, नॉर्मल वर्क्स के लिए, नॉर्मल स्ट्रेंथ रिक्वायरमेंट के लिए हम लोग तैंतीस ग्रेड यूज करते हैं। इसमें कोई ऑब्जेक्शन आपको नहीं रेज करना है, रेफरेंस मैं पहले ऑलरेडी दे चुका हूँ। Classification of bitumen based on the application is roofing bitumen. ठीक है, road, roofing, construction, insulation, special purpose bitumen types in terms of application. ठीक है, तो रूफिंग बिटुमिन ही बचता है, बाकी जो है रेसिडुअल, ऑक्सीडाइज्ड एंड कंपाउंडेड, ये हमारे प्रोडक्शन मेथड पर बेस्ड है। ठीक है, और हमारे in terms of application road, roofing, construction, insulation, special purpose, ये classification of bitumen emulsion dot globe code dot com की एक website है, वहां पर आपको मिल जाएगा। Which of the following is not a considered a limit state. यहाँ पे सिंपली हमारा लिमिट स्टेट कौन सा नहीं है ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो जहां से क्वेश्चन सेट किया गया है वहां से देख लेते हैं कि कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी प्रेस की website है, यहाँ पर बोलता है कि हमारे पास limit states are classified into four category, serviceability limit state, ultimate limit state, fatigue limit state and accidental limit state. ठीक है, तो हमारा इलास्टिसिटी लिमिट स्टेट कोई लिमिट स्टेट नहीं है, ये हमारा करेक्ट है। लेकिन अगर आप इंडियन बुक्स या इंडियन कोड्स में देखेंगे तो हमारे पास दो ही limit state design, limit state of collapse और अल्टीमेट लिमिट स्टेट और सर्विसिबिलिटी लिमिट स्टेट है, और अल्टीमेट में हमारा फैटिग वाला जो पैरामीटर है वो आता है। तो मेरे हिसाब से इसमें आप ऑब्जेक्शन मत रेज करिए because they have framed this question from here and they will not agree. तो elastic limit state will be the correct answer.
यहाँ पे रेफरेंस भी दिया हुआ है, मैंने फैटिग लिमिट स्टेट की डेफिनेशन भी दी हुई है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है कि which of the following technique is commonly used for contouring in hilly terrains. Radial line method जो है के आर अरोरा की बुक दी है, हिली टेरेन में हम लोग रेडियल लाइन मेथड यूज करते हैं for contouring small hilly area, radial lines are run from the back to cover the area. दूसरी बुक है आर्थर बेनिस्टर की, ये भी हमारा suitable for contouring. This method is radiating lines जो मेथड है ये हमारा सुटेबल फॉर हिली टेरेन्स है, तो यहाँ पे भी ऑब्जेक्शन नहीं रेस करना है। सीवर अप्रेटेंसेस में हमारा बैक फ्लो प्रिवेंट करने के लिए हम लोग चेक वॉल लगाते हैं, इसमें भी आपको ऑब्जेक्शन नहीं रेस करना। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा slenderness ratio and tension member influence which type of failures. अब इस पे कुछ स्टूडेंट्स को डाउट है कि जो टेंशन मेंबर्स हैं वहां पर स्लेंडरनेस रेशियो की जो लिमिट्स हैं वो क्यों दी गई हैं, वो उसमें हमारा बकलिंग ही नियरेस्ट ऑप्शन बस हमारा जो है वो होगा। रेफरेंस के लिए आप हमारी जो इसके दुग्गल की बुक है इसको आप पढ़ेंगे अगर अच्छे से तो यहाँ पर बोलता है in order to provide adequate rigidity to prevent undesirable lateral movements, ठीक है, and this is lateral movements are due to may be due to buckling, ठीक है, and excessive vibration design specification usually limits slenderness ratio for tension members, ठीक है। तो यहाँ इस पैराग्राफ को अगर आप पढ़ेंगे तो will able to appreciate कि हमारा जो मोस्ट रेलेवेंट आंसर है वो पॉसिबल जो है वो फ्लेक्चर बकलिंग ही होगा, यील्डिंग नहीं होगा, ठीक है। फिफ्थ अक्टूबर में कुछ क्वेश्चंस हैं वो डिस्कस कर लेते हैं। Which type of error is introduced when chain or tape is longer than its standard length. तो हमारी जो एरर है वो निगेटिव होगी and this will be a negative cumulative error, ठीक है। तो हमारा जो आंसर पॉसिबल हो सकता है वो ऑप्शन सी हो सकता है, ए इसका आंसर नहीं हो सकता है। रेफरेंस के लिए सर्वेइंग की बीसी पुनमिया की वॉल्यूम वन की जो बुक है इसका मैंने आपको पेज अट्ठावन और उनसठ दिखाया है, जिसमें आप इस पैराग्राफ को पढ़ेंगे अगर तो लिखा हुआ है if the length of chain is more the measured distance will be less and hence the error will be negative. और एरर जो होगी इनकरेक्ट चेन लेंथ की जो एरर है वो क्यूमुलेटिव एरर होती है, तो निगेटिव क्यूमुलेटिव एरर होगी। ये सेम चीज यहाँ पे इन्होंने समराइज किया है, निगेटिव क्यूमुलेटिव एरर। यहां से आप रेफरेंस दे सकते हो पेज अट्ठावन उनसठ का। What does the reinforcement ratio in R C C design means? Reinforcement ratio के लिए आप ये हमारा एक website का लिंक है जिसमें अमेरिकन कोड स्टैंडर्ड्स में रेनफोर्समेंट रेशियो का कैसे डिफाइन किया गया है। It is defined as the ratio of the ratio of steel reinforcement का area divided by the cross sectional area, ठीक है, इफेक्टिव क्रॉस सेक्शनल एरिया, ठीक है। This is the effective because overall depth हम नहीं ले रहे, तो A S D by B D जो है वो रेनफोर्समेंट रेशियो कहलाता है। अब इन्होंने इसमें कोई ऑप्शन मैच नहीं कर रहा, ratio of steel reinforcement to concrete volume in structure element, ठीक है। तो ये अप्रोप्रिएट नहीं है, इसमें कोई ऑप्शन हमारा करेक्ट नहीं है। A S T by B D जो है इसका करेक्ट आंसर है, cross sectional area of the steel reinforcement in tension divided by the ठीक है, total steel reinforcement divided by the जो हमारा इफेक्टिव क्रॉस सेक्शनल एरिया है। पास्कल्स लॉ में हमारे ऑप्शन बी और ऑप्शन डी दोनों ही सही हैं, मल्टीपल ऑप्शंस करेक्ट हैं, B and D. Shiv Kumar Raghuvanshi की बुक है, इसमें एग्जैक्टली यही पैराग्राफ्स लिखे हुए हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है, कि हमारा जो pressure exerted on a fluid in enclosed container is transmitted equally and undiminished. यहाँ पर भी ये हमारी मोदी सेठ की बुक है, मोदी सेठ की बुक है फ्लूइड मैकेनिक्स की, उसके टू पॉइंट फोर में भी the pressure at any point in a fluid at rest has the same magnitude in all directions and the pressure is equally transmitted in all directions to every point in the field. तो ये वाला जो पैराग्राफ है ये ऑप्शन डी को कंफर्म करता है कि हमारा जो पास्कल्स लॉ है वो हमारा बी और डी दोनों स्टेटमेंट्स हमारे उससे करेक्ट होते हैं। उसका सिक्सटीन अक्टूबर का हमारे पास कुछ क्वेश्चंस हैं जिसमें shear strength of G C group, gravels group को क्लासीफाई करना है। तो ये हमारी यूनाइटेड स्टेट्स का एक अर्थ मैनुअल है जहां पे आप जीसी यानी क्लेई ग्रेवल के लिए देखेंगे तो यहाँ पे इंजीनियरिंग प्रॉपर्टीज ऑफ कंक्रीट में हमारा ग्रुप सिंबल हो गया और शियर स्ट्रेंथ हो गया। तो जीसी के लिए आपका जो है वो गुड टू फेयर है, तो इसमें भी आपको ऑब्जेक्शन नहीं रेज करना है, गुड टू फेयर ही इन्होंने आंसर दिया है। मोस्ट ऑफ the questions इन्होंने सही दिए हैं, कुछ क्वेश्चंस जो है वो गड़बड़ कर दिए हैं। जो primary reasons for introducing introducing dowel bars है is to facilitate the load transfer. ये जस्टो खन्ना की बुक है, इसमें आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। Maximum face water cement ratio compacted concrete के लिए क्या है, twenty M M nominal maximum aggregate size है और सल्फेट कंटेंट पॉइंट टू से पॉइंट फाइव परसेंट है सॉइल में। तो ये मैंने अपनी test series में भी ये क्वेश्चंस दिए थे, पॉइंट टू से पॉइंट फाइव परसेंट है अगर टोटल सल्फेट कंटेंट, तो maximum face water cement ratio जो है वो पॉइंट फाइव रखना है, ठीक है। तो हमारा करेक्ट आंसर दिया, इसमें भी आपको ऑब्जेक्शन नहीं रेज करना है। Concrete mix preferably use for mass concrete in foundations. Mass concrete in foundations में हमारे एक छह बारह और एक पांच दस यूज करते हैं, एस के शर्मा की बुक में दिया हुआ है ये। दूसरी बुक भी देख लेते हैं, इसमें हमारा एक पांच दस यानी एम फाइव की जो ग्रेड है it is mass concrete works for foundations, ठीक है। तो एक पांच दस एच एस विश्वनाथ, ठीक है। तो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर जो है वो हमारा एक पांच दस और एक चार आठ हो सकता था, पर इन्होंने ऑप्शन दिया नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि which of the following additives is used to increase the workability of fresh concrete without increasing the water content. ये I S nine one zero three का कोड है, इसमें हमारा एंड वाटर रिड्यूसिंग एडमिक्सचर या वर्केबिलिटी एड में सेम चीज डेफिनेशन लिखी हुई है, which either increases workability of freshly mixed mortar or concrete without increasing the water content and maintains workability with a reduced amount of water. हमारा यही आंसर करेक्ट होगा, इसमें भी आपको कोई ऑब्जेक्शन रेज करने की जरूरत नहीं है।
ओपन डिफेक्शन से हमारा कॉन्टेमिनेशन ऑफ वाटर सोर्स होता है, जिसकी वजह से हमारे पास जो डायरिया और डायसेंट्री जैसी बीमारी हो जाती है। उसके बाद which type of rock typically contains fossils, ये सेडिमेंट्री रॉक्स करेक्ट है, रेफरेंस के लिए मैंने आपको दिया हुआ है, इसमें भी आपको ऑब्जेक्शन नहीं रेस करना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। सिंपली सपोर्टेड बीम के लिए जो बाउंड्री कंडीशन है उसमें स्लोप हमारा मैक्सिमम होता है और डिफ्लेक्शन जीरो होता है सपोर्ट्स पे, तो सी करेक्ट है। रेफरेंस के लिए प्रकाश एम एन शेषा की बुक है, text book of mechanics of materials, इसमें हमारा पेज एक सौ तिरानवे पे अगर आप जाके देखोगे तो सेम चीज आपको मिल जाएगी यहाँ पर कि जो हमारी सिंपली सपोर्टेड बीम है इसमें हमारा जो डिफ्लेक्शन है वो सपोर्ट्स पे जीरो है और स्लोप जो है वो मैक्सिमम है सपोर्ट्स पे, ठीक है, theta A and theta B, figure five point three. तो इसमें आप ऑब्जेक्शन रेज कर दीजिए, इसका ऑप्शन सी होगा, इन्होंने गलत दिया हुआ है। इस expression inside the bracket in Macaulay's method is negative then the value is considered to be zero. यहां से आप देख सकते हैं कि अगर ये x minus ए जो है, x is a, x is less than a यानी x minus a is negative, तो तुम्हारी जो फंक्शन की वैल्यू है वो जीरो लेते हैं, तो करेक्ट आंसर हमारा जीरो होगा। रेफरेंस के लिए और एक मैंने लिंक दिया हुआ है आपको कि मैकालेज ब्रैकेट्स के अंदर की वैल्यू अगर निगेटिव आती है तो whole bracket is set to a value of zero and ignored, ठीक है। तो ये रेफरेंस दिया हुआ है, इसमें भी आपको ऑब्जेक्शन नहीं रोज करना। पैरामीट्रिक एस्टिमेटिंग में हम हिस्टोरिकल स्टैटिक डाटा यूज करते हैं। रेफरेंस के लिए डिक्शनरी ऑफ प्रोजेक्ट मैनेजमेंट की बुक है जहां पे क्लियरली लिखा हुआ है कि पैरामीट्रिक कॉस्ट एस्टिमेटिंग में हम लोग पैरामीट्रिक एस्टिमेटिंग, पैरामीट्रिक कॉस्ट नहीं, पैरामीट्रिक एस्टिमेटिंग में that technique that uses statistical relationship between historical data and other variables, तो इसमें भी आप ऑब्जेक्शन नहीं रेज करेंगे। Precipitation that begins as a snow but melts into rainfall before reaching the ground is sleet. Freezing rain में इसका उल्टा होता है, ग्राउंड तक पहुंचते पहुंचते हमारी रेन फ्रीज हो जाती है, ठीक है। रेफरेंस के लिए आप ये हाइड्रोलॉजी की बुक रेफर कर सकते हैं कि फ्रीजिंग रेन में आपका वाटर ड्रॉप्स अगेन हमारा आइस से कोट होकर फ्रीज हो जाता है, इसी वजह से इसको फ्रीजिंग रेन बोलते हैं। तो हमारा करेक्ट आंसर सी होगा, इसमें भी आपको ऑब्जेक्शन नहीं यूज करना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which truss design typically consist of diagonal members that slope towards the centre and slanted in both directions. तो करेक्ट आंसर हमारा प्रैट ट्रस होगा, वॉरेन ट्रस नहीं होगा। मैकॉलिक की वेबसाइट का लिंक है, ठीक है, यानी मैंने लिंक दिया हुआ है, इसमें लिखा है the Pratt truss as a diagonal member that slant towards the centre, ठीक है। एक दूसरा भी लिंक दिया हुआ है, ठीक है, और एक बुक का रेफरेंस दिया हुआ है, common type of truss R C Hibbeler की। इसमें आप देखेंगे प्रैट ट्रस में, इसमें आप देख रहे हैं it is जो हमारे डायगोनल मेंबर्स हैं they are slanted towards the centre, ठीक है। ये हमारा सेंटर है, इसमें देखिए ये मेंबर्स ये मेंबर सेंटर की तरफ स्लैंटेड है, ठीक है। तो प्रैट ट्रस हमारा इसका करेक्ट आंसर होगा।
ठीक है, वॉर एंड ट्रस्ट नहीं होगा इसका मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर। इसमें भी आप ऑब्जेक्शन रेज कर दीजिए। Which which rock is created by compaction and cementation of mineral grains, sedimentary rocks है, ये लिंक मैंने दिया हुआ है, इसमें भी आपको ऑब्जेक्शन नहीं रेज करना। कंटूर इंटरवल अगर स्मॉलर है तो मोर डिटेल्ड रिप्रेजेंटेशन होगा। रेफरेंस के लिए गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग की बुक है। Contour interval is small if the area to be surveyed is small and the maps are required to be used for the design work because more detailed representation is there. Consistency के बेसिस पे हमारे सॉलिड, सेमी सॉलिड और लिक्विड बिटुमिन होते हैं। रूफिक रेसिडुअल बिटुमिन आपके जो है ये आपके बेस्ड ऑन एप्लीकेशन है, तो ये करेक्ट आंसर दिया है, इसमें भी आपको ऑब्जेक्शन नहीं रेज करना है। Maximum shear stress M thirty grade के लिए हमारी थ्री पॉइंट फाइव होती है, इसमें भी आपको ऑब्जेक्शन नहीं रेज करना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, डेप्रिसिएशन कॉस्ट जो है is the loss in value of property due to its use of life, wear and tear. तो इसकी वजह से जो पैसा हमारा डिप्रिशिएट हो रहा है that is a depreciation cost. Which grade is commonly used for steel construction, general construction, tension member? F E चार सौ पंद्रह हमारा यूज करते हैं। रेफरेंस के लिए आई सी गोयल की बुक है। Steel reinforcement of yield strength F E चार सौ पंद्रह in construction of multi storey frame buildings, F E चार सौ पंद्रह एफ ई पाँच सौ हम यूज कर सकते हैं। आई सी सयाल ए के गोयल की बुक है। In which valuation method is property compared to recent sales of similar properties in the vicinities? Market data approach. This is the reference. This approach involves comparing a property to other recently sold properties in the same area. ठीक है। Which property of porous terracotta is unacceptable as a construction material? तो रेफरेंस के लिए एस के दुग्गल की बुक है। यहाँ पे आप पोरस टेराकोटा देख रहे हैं, लाइट वेट सही है, फायर रेजिस्टेंस सही है, स्ट्रेंथ रिक्वायरमेंट में it has poor strength, यहाँ पे क्या दिया गुड स्ट्रेंथ, तो गुड स्ट्रेंथ is incorrect. ठीक है, पोरस होने के लिए आपको स्ट्रेंथ कम होनी पड़ेगी। ठीक है, तो ये सही दिया हुआ है इन्होंने आंसर। सर्कुलर साइन हमारा मैंडेटरी इंस्ट्रक्शन के लिए होता है, जिसका बैकग्राउंड जो होता है वो ब्लू होता है। यहाँ पर लिखा हुआ है they are circular with white symbol on blue background. Which type of bituminous mix is used to drain water quickly and prevent hydroplaning on road surface is open graded mix. ठीक है, ये ओपन ग्रेडेड टेक्सचर की बात कर रहा है पेज थ्री बाई टेन में। I S four zero three one का पार्ट फोर जो है सेटिंग टाइम और कंसिस्टेंसी के लिए हम यूज करते हैं, इसमें आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। Largest amount of earth fresh water जो है हमारा ग्लेशियर और आइस कैप्स पे है। माइकल जोगोबसन की बुक है, इसमें लिखा हुआ है कि earth water frozen in ice cap, glaciers and sea ice contains the largest reserves of fresh water on earth. तो इसमें भी आपको कोई ऑब्जेक्शन नहीं रेज करना। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, centrifugal pumps convert kinetic to pressure energy, correct है। एवर्ड एफ वुडरफ की बुक है जिसमें जो वॉल्यूट है सेंट्रीफ्यूगल पंप का that converts kinetic energy into pressure energy. ठीक है, तो इसमें भी आपको ऑब्जेक्शन नहीं रेज करना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, Adiari and Joseph की बुक है जिसमें कहा गया है कि जो थ्योरी ऑफ प्लास्टिसिटी है that is based on the development of failure zone. Exactly वही लाइंस हैं जो क्वेश्चन में लिखी हुई हैं। Within the soil mass behind the retaining structure using the principle of limiting equilibrium, this is basis of Rankine's theory which is theory of plasticity. इसमें भी आपको कोई भी रेफरेंस रेज नहीं करना, कोई भी ऑब्जेक्शन रेज नहीं करना है। So I hope this video is helpful and जो भी इसके अलावा बचे हुए क्वेश्चंस हैं आप मुझे, जिसमें आपको कॉन्फिडेंस है कि इसमें आपको ऑब्जेक्शन रेज करना है, आप मुझे भेज दीजिए। I will try to provide the solution. Due to time shortage मैं सभी क्वेश्चंस नहीं कर पाया। इसका जो पीडीएफ है मैं आपको अलग से शेयर कर दूंगा। Thank you and all the best.